नमस्कार, जय हिंद साथियों। सेना रैली भर्ती, वायुसेना भर्ती, नौसेना भर्ती, इन भर्तियों से जुड़े हुए तमाम इश्यूज को लेके देश में एक महाआंदोलन की आहट अब देश की राजधानी दिल्ली में सुनाई देने वाली है। जी हां साथियों, पिछले दो साल से लगातार भर्तियों का इंतजार कर रही, सैन्य भर्तियों का इंतजार कर रहे युवा अब देश की दिल्ली की, देश की राजधानी दिल्ली की ओर रुख करने का प्लान बना चुके हैं। साथ साथ आज राजस्थान से कुछ तस्वीरें आई है। राजस्थान के कई युवा आज पैदल यात्रा दिल्ली की ओर कूच कर गए हैं। जी हां, आने वाली 5 अप्रैल को देश की राजधानी में जंतर मंतर पर एक विशाल धरना प्रदर्शन किया जाएगा, जिसके माध्यम से सरकार के समक्ष देश में सेना रैली भर्ती की तैयारी करने वाले, एयरफोर्स भर्ती की तैयारी करने वाले, नेवी भर्ती की तैयारी करने वाले हमारे भाई सरकार के सामने लोकतांत्रिक तरीकों से अपनी मांगे मनवाने के लिए जा रहे हैं और एक विशाल धरना प्रदर्शन वहां आयोजित होने वाला है। साथ ही इस वीडियो के माध्यम से आपको इस धरने से जुड़ी हुई, इस विशाल आंदोलन से जुड़ी हुई एक ताजा अपडेट, कैसे यह आंदोलन होगा, कैसे धरने में आप जा सकते हो, किस तरीके से आप अपनी भूमिका इस धरने में अदा कर सकते हो, इस आंदोलन में निभा सकते हो, वो इस वीडियो के माध्यम से साझा करने वाला हूं। तो साथियों, आपकी जिम्मेदारी बनती है इस वीडियो को अच्छे से और तेज तरीके से बहुत जगह आप इसको फॉरवर्ड कीजिए, क्योंकि बहुत सारे साथियों के करियर से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। अगर अब नहीं तो कभी नहीं। जी हाँ, ऐसे आंदोलन को अगर आप अब भी सपोर्ट नहीं करेंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे। तो साथियों, आपके तमाम पहल बिंदुओं के ऊपर चर्चा करते हैं कि कैसे आप इस आंदोलन में जाएंगे, कैसे जाना है, कैसे आपको किन किन बातों को फॉलो करना है और किस तरीके से इस आंदोलन को लीड करने वालों के साथ आपको संपर्क साधना है। तो चलिए दोस्तों, एक एक बिंदु के ऊपर चर्चा करते हैं। साथियों, आयोजन समिति की सबसे पहले बात करते हैं कि इस धरना प्रदर्शन, इस आंदोलन को कौन आयोजित करवा रहा है। देखिए, इसमें कोई पर्टिकुलर सिंगल पर्सन कोई नहीं है। आंदोलन करने वाले आप हो, क्योंकि ये मामला आपसे जुड़ा हुआ है, ये मुद्दा आपसे जुड़ा हुआ है। तो आप इस आंदोलन को लीड करने वाले जो भी हमारे व्यूअरशिप्स है, जो भी हमारे ADArmyPoint परिवार के सदस्य इस आंदोलन में जा रहे हैं, वो खुद ही इस आंदोलन के आयोजन करता है। तो आप यहाँ ये बात सोच लीजिए। उसके बाद मेन जो तारीख 5 अप्रैल 2022, जी हाँ, सवेरे सुबह 9 बजे आपको दिल्ली में जंतर मंतर जगह है, वहां आपको जाना है। याद रखें, दिल्ली की ही जंतर मंतर पे आपको जाना है। अब कैसे आप 5 तारीख को पहुंचे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जहां तक मैं समझ सकता हूं कि दिल्ली के बाहर लगभग 7-8 राज्य है जहां के युवा इस आंदोलन में सबसे ज्यादा आएंगे। आएंगे तो देश भर से, लेकिन 7-8 राज्यों से युवा ज्यादा आने की संभावना बताई जा रही है। अब सभी ये साथी जानते हैं कि आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं ना, वहां से कहीं ना कहीं आपको ट्रेन की सुविधा मिल जाएगी। तो आप अपने तरीके से वहां आए और जिस भी साधन से आप आए, आप अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी के माध्यम से आए। ये नहीं कि हम किसी भी प्रकार का आपको उकसावा देके बोल रहे हैं कि चलो, जी नहीं, ये आप डिसाइड करने वाले। जो भी साथी आते हैं सेल्फ आएंगे, अपने दम पे आएंगे और अपने दम पे जो भी है वो वहां करने का उनमें हुनर होना चाहिए। लोकतांत्रिक तरीके से करना है। साथ साथ कई साथी ये पूछना चाहेंगे कि सर अगर हम दूर से हैं, इस आंदोलन को अगर हम वहां नहीं आ पाते फिजिकली, तो मैं आपको बता देता हूं, कोशिश ये करो फिजिकली आए।
आप अगर फिर भी नहीं आ पाते हैं तो सोशल पोर्टल्स के माध्यम से इसको हवा दीजिए, देश के उन नुमाइंदों तक पहुंचाइए कि आखिरकार युवा घर में बैठे कब तक आप इंतजार करता रहेगा। आप इंतजार की घड़ियों को लंबा कर रहे हैं, ऐसे इंतजार चलता रहा तो देश के युवा पिछले दो साल से दर दर की ठोकरें खा रहा है और कहीं ना कहीं उनकी एज वाला मामला भी बीतता हुआ नजर आ रहा है। आखिरकार आपको ये क्यों नजर नहीं आ रहा, सरकार को ये मामला क्यों नजर नहीं आ रहा? इसी नजर के ऊपर उनकी नजर टिकाने के लिए देश के युवाओं ने देश की राजधानी दिल्ली का रुख किया है। आप में से बहुत सारे साथी यहाँ आंदोलन की जब बात कर रहे हैं तो बोलेंगे कि सर हम वहां नहीं आ पा रहे, मुझे कई ऐसे मैसेज मिले हैं। तो जो नहीं आ पा रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट एक सोशल माध्यम, सोशल पोर्टल के माध्यम से, सोशल जो मीडिया है उनके माध्यम से आप सपोर्ट कीजिए जो दूर के राज्यों से हैं। बाकी राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, ये जो मध्य प्रदेश है, ये जो डिस्ट्रिक्ट के बच्चे हैं, ये आप आइए, क्योंकि आप देश की राजधानी जा रहे हैं। ये नहीं कि आप कोई किसी ऐसे कहीं अलग अलग जगह प्रदर्शन करें, पूरा देश इकट्ठा हो रहा है। अगर आप इकट्ठा होकर किसी आवाज को बुलंद करते हैं तो उसका एक अलग मैसेज आता है। साथ साथ कई बातों का ध्यान भी रखना है, जिसमें मैंने पिछले वीडियो में भी आपको अवगत करवाया था कि लोकतांत्रिक तरीकों से आपको इस आंदोलन को करना है। किसी भी प्रकार की अनहोनी और जन भावना को आपको पता है ठोकरें नहीं पहुंचानी है, है ना। किसी भी प्रकार का जन जान जनहानि मतलब किसी भी प्रकार का नुकसान आपको वहां नहीं करना है, क्योंकि देश की राष्ट्रीय राजधानी हमारी राष्ट्रीय धरोहर है। वहां जो भी वस्तु होगी वो हमारी राष्ट्रीय धरोहर है, उसको उसकी सुरक्षा करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है। तो साथ ही विशेष तौर पे इसलिए मैं लोकतांत्रिक शब्द का बार बार यूज करता हूं, क्योंकि ये आपके करियर से जुड़ा हुआ आंदोलन है। आप इस आंदोलन को अगर लोकतांत्रिक तरीकों से करोगे तो आपको कोई भी किसी भी आंदोलन करने से रोक नहीं सकता। 5 अप्रैल और इस आंदोलन से जुड़ी हुई और भी अगर आपको ताजा अपडेट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल है। इस आंदोलन से जो जो साथी दिल से इससे जुड़ रहा है वो उस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से जाइए। कई सारे साथियों को टेलीग्राम चैनल का पता नहीं है तो ADArmyPoint आप टेलीग्राम पे जाके सर्च करोगे तो चैनल का लोगो है वो आपको मिल जाएगा और तकरीबन कई सदस्य उसमें जुड़े हुए हैं, तो आप उसमें ऐड हो जाइए, क्योंकि इस आंदोलन से जुड़ी हुई सटीक और सही अपडेट आपको उस चैनल के माध्यम से हम देते रहेंगे। साथ साथ कई साथी ये बोल रहे हैं कि इस आंदोलन का एक प्रमुख रूप क्या है कि नेवी वाले इसमें अलग जा रहे हैं, एयरफोर्स वाले अलग जा रहे हैं, आर्मी वाले अलग जा रहे हैं। देखो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप आइए, ये तीनों भर्तियों का मुद्दा है। मैं एक शॉर्ट भाषा में कहूं तो आर्मी ही आर्मी में दो साल की छूट थोड़ी मिलेगी, जब मिलेगी तो सभी भर्तियों में मिलेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन आने वाली सभी भर्तियों में। तो दो साल की छूट का मुद्दा प्रमुख है, airforceenrollment का मुद्दा प्रमुख है, airforceresult का मुद्दा प्रमुख है, सेना रैली भर्ती कब शुरू होगी इसका एक ऑफिशियल स्टेटमेंट का मुद्दा प्रमुख है, आप सेना रैली भर्ती में उम्र में दो साल की छूट दो ये मुद्दा प्रमुख है, नेवी में आप सत्तानवे परसेंटेज वाले भाइयों को ही ले रहे हो, मतलब कि आप फॉर्म तो साठ वालों से भरवा रहे हो, लेकिन आखिरकार जो हायर आपके कोलेटर परसेंटेज है वो इतने ज़्यादा जा रहे हैं, उसको लेकर आपकी जो मांगे हैं, इट मीन्स कि तीनों सेनाओं की जो प्रमुख मांगे उनको लेकर देश के युवाओं ने दिल्ली का रुख किया है। तो इस आंदोलन को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और इस आंदोलन में अपनी भागीदारी जरूर निभाएं। साथियों, आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, हमें कमेंट सेक्शन से वही साथी अवगत करवाएं जो इस आंदोलन में आना चाहते हैं। मैंने पीछे भी वीडियोज में आपको अवगत करवाया था। अब ये सोशल मीडिया के माध्यम से आप इतना कमजोर हो रहे हो, आप बिल्कुल भी इसमें रुचि नहीं लेते दिख रहे हो। केवल कमेंट से कुछ नहीं होगा, आप इसको शेयर कीजिए, आप अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए जो इस आंदोलन में आना चाहते हैं। कई सारे साथी बोलते हैं कि ऐसे कुछ नहीं होगा, इससे बहुत कुछ होगा। आप आइए, जुड़िए लोकतांत्रिक तरीके से। आप अपने आर्टिकल आई थिंक 17 और 19, 18 और 19 ऐसा आर्टिकल है जिसके माध्यम से आपको भारत के संविधान ये अनुमति देता है कि आप अपने अधिकारों के लिए जो जो आपको अधिकार प्रदत्त किए गए उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो साथियों, आप अपने अधिकार के रक्षा के लिए आ रहे हैं, सो आइए, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, जुड़िए और हमें कीजिए सपोर्ट। हमें अगर आप सपोर्ट करेंगे तो आपकी आवाज़ जो दिल्ली की आवाज़ होगी उसको हम ऊपर तक पहुंचाने का लगातार प्रयास करेंगे। हम कभी भी आपको ये नहीं बोलते कि इस वीडियो को कई जगह शेयर कीजिए, लेकिन आज इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये आंदोलन सफल होना चाहिए। जहां जहां साथी मेहनत और अपने पसीने की कमाई के माध्यम से वहां जा रहे हैं, उनकी कमाई और मेहनत जाया नहीं जानी चाहिए। तो साथियों, आप देख रहे थे ADArmyPoint. इस आंदोलन से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार के सुझाव हो, आप comment section, इंस्टाग्राम handle, mail के माध्यम से या फिर टेलीग्राम चैनल के माध्यम से हमें जरूर अवगत करें, क्योंकि आपके जितने भी सुझाव है वो आने वाले दिनों में इस आंदोलन से जुड़े हुए एक नई प्रेरणा की दिशा देने का काम करेंगे। आप देख रहे थे ADArmyPoint, अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाजत। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। मिलेंगे एक और ताज़ा और सटीक और विश्लेषण भरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।